नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। और अभी हम इस वीडियो में e-Shram card के बारे में बात करने जा रहे हैं। हम आपको बताएंगे कि e-Shram card ke fayde क्या होने वाले हैं। इसके साथ ही हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे कि आप e-Shram card घर बैठे कैसे बनवा सकते हैं या खुद बना सकते हैं। तो ऐसे में आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से पूरा जरूर देखते रहिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप Education India पर पहली बार आए और आप आगे भी ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं जहां पर हर योजना की जानकारी देखना चाहते हैं तो चैनल को बिना देरी किए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए आपके सामने वीडियो के ठीक नीचे एक लाल कलर का बटन आ रहा होगा, उसे दबा दीजिएगा और हमसे जुड़ जाइएगा। और साथ ही अगर आपको वीडियो आता है पसंद तो लाइक अवश्य करिएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको e-Shram card के बारे में पूरी जानकारी देते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें कि e-Shram card कौन बनवा सकता है, तो ऐसे में हर वो व्यक्ति जो कि Unorganised सेक्टर के अंदर कार्य कर रहा है, यानी कि असंगठित कामगार है, वो व्यक्ति यह कार्ड बनवा सकता है। e-Shram card बनवाने के लिए आपकी आयु 16 से 59 वर्ष के बीच में होने वाली है। अगर आप EPFO या फिर EISC या फिर NPS के सदस्य हैं तो ऐसे में आप e-Shram card नहीं बना सकते। अब बात आती है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट e-Shram card बनवाने के लिए चाहिए होंगे। तो ऐसे में आवेदक का Aadhaar Number और Aadhaar Number से लिंक्ड mobile number, इसके साथ ही बैंक खाता नंबर और IFSC कोड, ये जो तमाम चीज़ें हैं ये आपको चाहिए होगी अपना e-Shram card बनाने के लिए। अब ऐसे में कुछ लोग सोच रहे होंगे कि e-Shram card बनवाने के लिए हमें ई मित्र पर जाना होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप घर पर ही बना सकते हैं। हम आपको कुछ स्टेप्स बताएंगे, वो स्टेप्स अगर आप फॉलो करते हैं तो आप घर बैठे आसानी से 10 मिनट के अंदर ये e-Shram card बना पाएंगे। ऐसे में बात कर लेते हैं e-Shram card के फ़ायदों के बारे में कि e-Shram card के फ़ायदे क्या रहने वाले हैं। तो आपको बता दें, e-Shram card के अंतर्गत आपको 2 लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाता है। यानी कि अगर आप पूरी तरीके से विकलांग हो जाते हैं किसी दुर्घटना के अंतर्गत तो आपको 2 लाख रुपए, और अगर आप आंशिक रूप से विकलांग हो जाते हैं तो ऐसे में 1 लाख रुपए। और इसके अलावा भी कई सारे फायदे, जैसा कि पिछले साल कोरोना काफ़ी ज़्यादा फैला था तो उस बीच DBT के माध्यम से मजदूरों के खाते में सरकार ने कुछ रुपए भी भेजे थे, तो इस प्रकार से फ़ायदा आगे भी मिलने वाला है। इसके साथ ही फिलहाल घोषणा नहीं हुई है, लेकिन माना जा रहा है कि e-Shram card जैसा कि सरकार बनवा रही है तो ऐसे में आगे कुछ बड़ी घोषणाएं हो सकती है। इन बड़ी घोषणाओं में हो सकता है कि बच्चों की पढ़ाई का खर्च सरकार उठा ले और कन्या विवाह अनुदान राशि दे, इस प्रकार की घोषणाएं हो सकती है। यानी कि मजदूर कार्ड से आपको फायदा तो बिल्कुल होने वाला है। अगर हम बात करें कि आगे e-Shram card के जो फायदे वो क्या रहने वाले हैं, तो अगर आप रोजगार ढूंढ रहे हैं यानी कि बेरोजगार है और आपको रोजगार की आवश्यकता है, तो e-श्रम कार्ड ऐसा एक प्लेटफॉर्म होने वाला है जहां पर आपका पूरा का पूरा डेटा स्टोर रखा जाएगा। अब e-श्रम कार्ड आपका बनेगा, उसके ऊपर यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होंगे और इन्हीं नंबर के तहत कोई भी कंपनी जिन्हें आप जैसे मजदूर की आवश्यकता होगी, क्योंकि आपको उसमें इंफॉर्मेशन भरनी होगी, ये इन्फॉर्मेशन आपके ऑक्यूपेशन यानी कि आपके व्यवसाय की होने वाली है, आप किस प्रकार का कार्य करते हैं उस प्रकार से आपको भर देना होगा। इसके बाद अगर किसी भी कंपनी को आप जैसे मजदूर की आवश्यकता होती है तो फिर आपको रोजगार के जो चांसेज है वो बढ़ जाएंगे। इस प्रकार से कुछ फायदे होने वाले हैं वो हमने आपको बता दिए। अब बात करते हैं कि आप e-श्रम कार्ड कैसे बनवा सकते हैं, यानी कि घर बैठे ही shram card कैसे बना सकते हैं, या फिर आप चाहे तो ई मित्र पर भी बनवा सकते हैं, हालांकि उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, आप घर बैठे बना पाएंगे। तो इसके लिए आपको आ जाना होगा e-श्रम कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट e shram dot G O V dot in. जैसा कि आप अपने सामने ये देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है e shram dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको दूसरी साइड एक ऑप्शन दिखाई देगा, रजिस्टर ऑन e-shram. इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुलेगा। इस नए पेज के अंदर आपसे सेल्फ रजिस्ट्रेशन के तहत आपसे पूछा जाएगा, तो यहाँ पर आपको अपना Aadhaar linked mobile number डालना है। इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर इमेज के अंदर कुछ कैप्चा दिख रहा होगा, इसको डाल देना है और यहाँ से आपको नो और नो ही रहने देना है, क्योंकि ये जो है वो यहाँ पर ई पी एफ ओ और ई एस I I C वालों के लिए है। तो ऐसे में आपको इसमें नो ही करना है और यहाँ पर आप साइड में इंफॉर्मेशन देख पाएंगे कि क्या-क्या आपको चाहिए होगा। इन सबको करने के बाद आपको सेंड ओ टी पी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपसे आधार कार्ड के नंबर पूछे जाएंगे, तो यहाँ आप जो भी डालेंगे उसके अनुसार आपकी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। इसके बाद आपको mobile number वगैरह डालने हैं और अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन भरनी है। आपका फादर नेम हो गया और इसके साथ ही आपका एड्रेस हो गया और अन्य इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है। उसके बाद आपसे अंतिम में बैंक डिटेल्स पूछी जाएगी, यह भी आपको भरनी है। सबमिट करते ही आपके सामने आपका कार्ड बनकर तैयार होगा, जिसे आप डाउनलोड कर पाएंगे। ऐसे में हमने आपको बता दिया है, लेकिन अगर आपको पूरा वीडियो चाहिए तो ऐसे में आपको करना होगा सिर्फ एक दिन का इंतजार, या फिर आप वीडियो अगर बाद में देख रहे हैं तो चैनल पर जाइए और आपको ये वीडियो देखने को मिलेगा, जहां हम आपको बताएंगे e-श्रम कार्ड बनाने की पूरी प्रक्रिया स्टेप वाइज स्टेप। देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे और ऐसे वीडियोस अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला अवश्य बढ़ाए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में और किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।